नमस्कार सभी को, आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने Study Mentor YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम education Psychology जो P.D.Pathak द्वारा रचित एक महत्वपूर्ण पुस्तक है, उसका चैप्टर नंबर 38 जो व्यक्तित्व Personality से संबंधित है। तो इस चैप्टर में हम देखने वाले हैं व्यक्तित्व होता क्या है। इससे पहले हमने 37 चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आप इस यूट्यूब पर नए हैं तो इस यूट्यूब को सब्सक्राइब करके आप प्लेलिस्ट में जाएं और वहां से वो वीडियो देख सकते हैं। सभी प्रकार के कंपटीशन एग्जाम के लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। हर बार जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इसी पुस्तक पर आधारित होते हैं। अब हम शुरू करने जा रहे हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम देखेंगे व्यक्तित्व का स्वरूप, उसका अर्थ और उसकी Definition. व्यक्तित्व संबंधी धारणाएं क्या हैं? व्यक्तित्व के संबंध में अनेक धारणाएं मौजूद हैं। आम बोलचाल की भाषा में व्यक्तित्व शब्द का जो प्रयोग है वो शारीरिक बनावट और सौंदर्य के लिए किया जाता है। हम आजकल क्या सोचते हैं, व्यक्तित्व क्या होता है? शारीरिक बनावट और सौंदर्य। हम ज़्यादातर यही सुनते हैं कि इस मनुष्य का जो व्यक्तित्व है वो सुंदर है, आकर्षक है या फिर प्रभावशाली है। कुछ लोग व्यक्ति और व्यक्तित्व को पर्यायवाची शब्द मानते हैं कि वो दोनों, वो व्यक्ति, वो लोग क्या करते हैं, व्यक्ति और व्यक्तित्व को एक ही मानते हैं और एक का प्रयोग दूसरे के लिए वो कर देते हैं। कुछ मनुष्य व्यक्तित्व में केवल एक या दो गुणों की उपस्थिति मानते हैं, जबकि जो दूसरे लोग हैं वो उसे अनेक अस्पष्ट गुणों या फिर अनिश्चित लक्षणों या अनिर्णीत विशेषताओं का दुर्बोध संग्रह मानते हैं। ऐसे भी मनुष्य हैं जो व्यक्तित्व को जन्म से प्राप्त होने वाली वस्तु मानते हैं, जिस पर वातावरण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। कि वो मानते हैं कि ये व्यक्तित्व जन्म से मिलता है, वातावरण का इस पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, और जो मनुष्य के कार्यों में रमा रहता है। जिस प्रकार सामान्य मनुष्यों की व्यक्तित्व के संबंध में विभिन्न धारणाएं हैं, उसी प्रकार विद्वानों और मनोवैज्ञानिकों की भी अनेक धारणाएं हैं। यही कारण है कि उसे आज तक न तो किसी निश्चित अर्थ से संबद्ध किया जा सकता है और न किसी निश्चित सीमा में बांधा जा सकता है। साधारणतः यह स्वीकार किया जाता है कि व्यक्तित्व जो है ये विचित्र है, जटिल है और व्याख्या से बहुत ही दूर है। फिर हम देखेंगे व्यक्तित्व शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई है। व्यक्तित्व शब्द जो है ये अंग्रेजी के पर्सनालिटी शब्द का हिंदी रूपांतरण है। अंग्रेजी के इस शब्द की उत्पत्ति जो है वो यूनानी भाषा के शब्द पर्सोना से हुई है। पर्सोना का अर्थ होता है नकाब या फिर मास्क। यूनानी लोग नकाब पहनकर मंच पर अभिनय करते थे ताकि जो दर्शकगण हैं वो ये न जान सकें कि अभिनय करने वाला कौन है, कि वो अपनी पहचान उसके द्वारा छुपा लेते थे। जैसे दास, विदूषक, राजकुमार या फिर राजनर्तकी, ये अभिनय करने वाले अभिनेता हैं। अभिनय करने वाले जिस प्रकार के पात्र का पाठ करते हैं उसी प्रकार का नकाब वो अपने चेहरे पर पहन लेते हैं। फिर है सिसेरो द्वारा उल्लिखित अर्थ। सिसेरो एक मनोवैज्ञानिक हुए हैं, उन्होंने व्यक्तित्व का क्या अर्थ दिया है ये हम देखने वाले हैं। जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे पर्सोना शब्द का अर्थ भी बदलता चला गया। ईसा पूर्व पहली शताब्दी में रोम के प्रसिद्ध लेखक और कूटनीतिज्ञ सिसेरो ने उसका प्रयोग चार अर्थों में किया है। पहला अर्थ, जैसा कि एक व्यक्ति दूसरे को दिखाई देता है पर जैसा कि वह वास्तव में नहीं है। हमने जो अभी रंगमंच की दुनिया पर हम देखते हैं कि जो व्यक्ति हमें दिखाई देता है वो वास्तव में वैसा नहीं है, वो तो उस अभी उसका पार्ट होता है कि जो जिस किरदार का पार्ट करता है उसी पार्ट में वो रम जाता है। दूसरा है वह कार्य जो जीवन में कोई करता है, जैसे कि दार्शनिक। तीसरा है व्यक्तिगत गुणों का संकलन जो एक मनुष्य को उसके कार्य में योग्य बनाता है। और चौथा बिंदु है विशेषता और सम्मान, जैसा कि लेखन शैली में होता है। इस प्रकार तेरहवीं शताब्दी तक पर्सोना शब्द का प्रयोग विभिन्न अर्थों में होता रहा है, मगर चौदहवीं शताब्दी में मनुष्य की मुख्य विशेषताओं का उल्लेख करने के लिए एक नए शब्द की आवश्यकता का अनुभव किया जाने लगा था और इस आवश्यकता को पूरा करने के लिए पर्सोना जो शब्द है उसको पर्सनैलिटी शब्द में बदल दिया गया। ये इसकी कहानी है। फिर हम देख लेते हैं व्यक्तित्व का अर्थ क्या होता है। व्यक्तित्व संबंधी जिन धारणाओं का ऊपर संकेत किया गया है वे उसके अर्थ की पूर्ण व्याख्या नहीं करते हैं।
व्यक्तित्व में एक मनुष्य के न केवल शारीरिक और मानसिक गुणों का, बल्कि उसमें सामाजिक गुणों का भी समावेश होता है। तो व्यक्तित्व में शारीरिक, मानसिक, सामाजिक इन तीनों गुणों का समावेश होता है। पर इतना कहने से भी व्यक्तित्व का अर्थ पूरा नहीं होता है। इसका कारण यह है कि यह तभी संभव है जब एक समाज के सब सदस्यों के विचार जो हैं वो संवेगों के अनुभव और सामाजिक क्रियाएँ एक सी होती हैं। ऐसी दशा में व्यक्तित्व का प्रश्न ही नहीं रह जाता। इसलिए मनोवैज्ञानिकों का ये कथन है कि व्यक्तित्व जो है ये मानव के गुणों, लक्षणों, क्षमताओं, विशेषताओं आदि की संगठित इकाई है। मन मनो, मन महोदय के अनुसार व्यक्तित्व क्या है? इन्होंने कहा है कि व्यक्तित्व की परिभाषा जो है वो व्यक्ति के ढांचे, व्यवहार की विधियों, रुचियों, अभिवृत्तियों, क्षमताओं, योग्यताओं और कुशलताओं के सबसे विशिष्ट एकीकरण के रूप में की जा सकती है। आधुनिकतम मनोवैज्ञानिक व्यक्तित्व को संगठित इकाई नहीं मानकर गतिशील संगठन और एकीकरण की प्रक्रिया मानते हैं। इस संबंध में थॉप व सेमलर ने लिखा है कि जटिल पर एकीकृत प्रक्रिया के रूप में व्यक्तित्व की धारणा जो है वो आधुनिक व्यवहारिक मनोविज्ञान की देन मानी जाती है। अब हम आगे देखने वाले हैं व्यक्तित्व की परिभाषाएँ। सबसे पहले हम देखेंगे बिग व हंट महोदय ने व्यक्तित्व के बारे में क्या कहा है। इन्होंने कहा है कि व्यक्तित्व एक व्यक्ति के संपूर्ण व्यवहार, प्रतिमान और इसकी विशेषताओं के योग का उल्लेख करता है। आलपोर्ट महोदय ने व्यक्तित्व के संबंध में क्या, क्या कहा है कि व्यक्तित्व व्यक्ति में उन मनोशारीरिक अवस्थाओं का एक गतिशील संगठन है जो उसके पर्यावरण के साथ उसका अद्वितीय सामंजस्य निर्धारित करता है। ये परिभाषा तो दो तीन बार पूछी जा चुकी है। फिर ड्रेवर महोदय ने क्या कहा है व्यक्तित्व के बारे में? इन्होंने कहा है कि व्यक्तित्व शब्द का प्रयोग व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक और नैतिक और सामाजिक गुणों के सुसंगठित और गत्यात्मक संगठन के लिए किया जाता है, जिसे वह अन्य व्यक्तियों के साथ अपने सामाजिक जीवन के आदान प्रदान में व्यक्त करता है।
फिर हम आगे देखें व्यक्तित्व के पहलू कौन कौन से हैं। गैरिसन व अन्य महोदय ने व्यक्तित्व के निम्नलिखित पहलू बताए हैं। उसमें सबसे पहला पहलू है क्रियात्मक पहलू। व्यक्तित्व के क्रियात्मक पहलू का जो संबंध है वो मनुष्य की क्रियाओं से होता है कि वो कौन से कार्य करते हैं। ये क्रियाएँ उसकी भावुकता, शांति, विनोद प्रियता, मानसिक श्रेष्ठता आदि को व्यक्त करती हैं। ये क्रियाएँ भी कौन कौन सी हैं? भावुकता, शांति, विनोद प्रियता और मानसिक श्रेष्ठता। दूसरा पहलू है सामाजिक पहलू। व्यक्तित्व के सामाजिक पहलू का जो संबंध है वो मानव द्वारा दूसरों पर डाले जाने वाले सामाजिक प्रभाव से माना जाता है। सामाजिक पहलू में उन सब बातों का समावेश हो जाता है जिसके कारण मनुष्य जो है वो दूसरों पर एक विशेष प्रकार का प्रभाव डाल सकता है। अगला पहलू है कारण संबंधी पहलू। व्यक्तित्व के इस पहलू का संबंध जो है वो मानव के सामाजिक या फिर असामाजिक कार्यों के कारणों और उन कार्यों के प्रति लोगों की प्रतिक्रियाओं से माना जाता है। यदि उसके कार्य अच्छे होते हैं तो लोग उसको पसंद करते हैं। अगर कार्य नापसंद होते हैं, अगर कार्य बुरे होते हैं तो लोग उसे नापसंद कर देते हैं। फिर अन्य पहलू की बात करें तो व्यक्तित्व के अन्य पहलू हैं दूसरों पर हमारा प्रभाव, हमारे जीवन में होने वाली बातों और घटनाओं का हम पर प्रभाव, हमारे गंभीर विचार, भावनाएँ और अभिव्यक्तियाँ, तो ये अन्य पहलुओं में आते हैं। फिर फिर हम निष्कर्ष के रूप में गैरिसन महोदय व अन्य ने क्या कहा है वो देख लेते हैं। ये सभी पहलू महत्वपूर्ण हैं, पर इसमें से कोई एक या सम्मिलित रूप से सब पूर्ण व्यक्तित्व का वर्णन नहीं करते हैं। व्यक्तित्व इन सबको और इनसे भी अधिक का योग है, यह संपूर्ण मानव है। फिर हम देखते हैं व्यक्तित्व की कौन-कौन सी विशेषताएँ हैं। सबसे पहली जो विशेषता है वो है आत्म चेतना। व्यक्तित्व की पहली और मुख्य विशेषता है आत्म चेतना। इसी विशेषता के कारण, मतलब इसी आत्मचेतना के कारण मानव को सब जीवधारियों में सर्वोच्च स्थान प्रदान किया जाता है कि व्यक्ति में आत्मचेतना होती है तभी वो सर्वश्रेष्ठ है और उसके व्यक्तित्व की उपस्थिति को स्वीकार किया जाता है। पशु और बालक में आत्मचेतना न होने के कारण यह कहते हुए कभी नहीं सुना जाता कि इस कुत्ते या फिर इस बालक का व्यक्तित्व अच्छा है।
जब व्यक्ति ये जान जाता है कि वह वास्तव में है क्या और समाज में उसकी क्या स्थिति है, दूसरे उसके बारे में क्या सोचते हैं, तभी उसमें व्यक्तित्व का होना स्वीकार किया जाता है। और छोटे बालक और पशु में ये सब नहीं होता। दूसरा व्यक्तित्व की दूसरी जो विशेषता है वो है सामाजिकता। समाज से पृथक मानव और उसके व्यक्तित्व की कभी भी कल्पना नहीं की जा सकती। मानव में आत्मचेतना का विकास तभी होगा जब वो समाज के अन्य व्यक्तियों के संपर्क में आकर क्रिया या फिर अंतःक्रिया करता है। इन्हीं सब क्रियाओं के फलस्वरूप उसके व्यक्तित्व का विकास होता है। अतः व्यक्तित्व के, अतः व्यक्तित्व में सामाजिकता की विशेषता होना भी एक अनिवार्य शर्त है। अगली विशेषता है सामंजस्यता। ये व्यक्तित्व की तीसरी प्रमुख विशेषता है। व्यक्ति को न केवल बाह्य वातावरण से बल्कि अपने स्वयं के आंतरिक जीवन से भी सामंजस्य करना पड़ता है। सामंजस्य होता है तालमेल बैठाना। सामंजस्य करने के कारण ही उसके व्यवहार में बदलाव आता है और उसके फलस्वरूप उसके व्यक्तित्व में विभिन्नता दृष्टिगोचर होती है। यही कारण है कि चोर, डाकिए, पत्नी, डॉक्टर आदि के व्यवहार और व्यक्तित्व में अंतर हमें देखने को मिलता है। वस्तुतः मानव को अपने व्यक्तित्व को अपनी दशाओं, वातावरण, परिस्थितियों आदि के अनुकूल बनाना पड़ता है। अगली विशेषता है निर्देशित लक्ष्य प्राप्ति। यह व्यक्तित्व की चौथी विशेषता है। इसमें मानव के व्यवहार का सदैव एक निश्चित उद्देश्य देखने को मिलता है और वह सदैव किसी न किसी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए संचालित किया जाता है। उसके व्यवहार और लक्ष्यों से अवगत होकर हम उसके व्यक्तित्व का सहज ही अनुमान लगा सकते हैं। इसीलिए भाटिया महोदय ने निर्देशित लक्ष्य प्राप्ति के संबंध में लिखा है कि व्यक्ति या व्यक्तित्व को समझने के लिए हमें इस बात पर विचार करना बहुत ही आवश्यक हो जाता है कि उसके लक्ष्य या फिर उद्देश्य क्या हैं और उसे उन लक्ष्य या उद्देश्यों का कितना ज्ञान है। अगली विशेषता है दृढ़ इच्छा शक्ति। यह व्यक्तित्व की पांचवी विशेषता है। यही दृढ़ इच्छा शक्ति जो है, ये व्यक्ति का जीवन की कठिनाइयों से संघर्ष करके अपने व्यक्तियों को उत्कृष्ट बनाने की क्षमता प्रदान करती है। इसी शक्ति की निर्बलता और उसके जीवन को अस्त अस्त व्यस्त करके उसके व्यक्तित्व को विघटित कर देती है। अगली विशेषता है शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य। ये व्यक्तित्व की छठी प्रमुख विशेषता है। मनुष्य मनोशारीरिक प्राणी माना जाता है, अतः उसके अच्छे व्यक्तित्व के लिए अच्छे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य का होना एक आवश्यक शर्त मानी जाती है। अगली विशेषता है एकता व एकीकरण। ये व्यक्तित्व की सातवीं प्रमुख विशेषता है। जिस प्रकार व्यक्ति के शरीर का कोई अवयव अकेला कार्य नहीं करता है, उसी प्रकार व्यक्तित्व का भी कोई तत्व अकेला कार्य नहीं करता है। और ये तत्व कौन कौन से हैं जो सम्मिलित रूप से कार्य करते हैं? शारीरिक, मानसिक, नैतिक, सामाजिक, संवेगात्मक, ये सभी तत्व मिलकर कार्य करेंगे तभी वो क्या है? व्यक्तित्व है। व्यक्तित्व के इन सभी तत्वों में एकता या एकीकरण पाया जाता है। इस एकता या एकीकरण के संबंध में भाटिया जी ने कहा है कि व्यक्तित्व मानव की सब शक्तियों और गुणों का संगठन व एकीकरण माना जाता है। अगली विशेषता है विकास की निरंतरता। व्यक्तित्व की अंतिम एवं महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है विकास की निरंतरता। उसके विकास में कभी भी स्थिरता नहीं आती है। जैसे जैसे व्यक्ति के कार्यों, विचारों, अनुभवों, स्थितियों आदि में बदलाव होता जाता है, वैसे वैसे उसके व्यक्तित्व के स्वरूप में भी बदलाव होता चला जाता है। विकास की ये निरंतरता शैशवावस्था से जीवन के अंत तक चलती रहती है। ऐसा समय कभी नहीं आता है जब ये कहा जा सके कि व्यक्तित्व का पूर्ण विकास या फिर पूर्ण निर्माण हो गया है। इसीलिए गैरिसन व अन्य ने सही लिखा है कि व्यक्तित्व निरंतर निर्माण की प्रक्रिया में रहता है। अब हम देखने वाले हैं व्यक्तित्व के लक्षण या फिर गुण। गुणों का अर्थ क्या होता है? किसी मनुष्य के व्यक्तित्व का सही चित्र वर्णन या फिर चरित्र चित्रण चित्रण प्रस्तुत करना कोई आसान काम नहीं है। इसे आसान बनाने के लिए मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व के कुछ गुण या फिर लक्षण निर्धारित किए हैं, जैसे कि दयालु, कठोर, मूर्ख, बुद्धिमान आदि। यहाँ भ्रम निवारण के लिए ये बता देना असंगत नहीं होगा कि इन गुणों या लक्षणों को योग्यताओं या फिर क्षमताओं का पर्यायवाची नहीं माना जाता है। गुणों और योग्यताओं में अंतर होता है। उदाहरण के रूप में हम देखें, हारमोनियम बजाना एक प्रकार की योग्यता है, पर जिस ढंग से कोई व्यक्ति उस हारमोनियम को बजाता है वह उसके व्यक्तित्व का प्रमुख गुण या लक्षण होता है। इस प्रकार हम यही कह सकते हैं कि व्यक्तित्व का लक्षण व्यक्ति के व्यवहार का कोई विशेष गुण होता है। गेरेट महोदय ने इसके संबंध में कहा है कि व्यक्तित्व के गुण व्यवहार करने की निश्चित विधियाँ हैं जो प्रत्येक व्यक्ति में बहुत कुछ स्थायी होती हैं। व्यक्तित्व के गुण व्यवहार के बहुसंख्यक स्वरूपों का वर्णन करने की स्पष्ट और संक्षिप्त विधियाँ मानी जाती हैं। फिर हम देखें गुणों की संख्या कितनी होती है। अब हमारे सामने यही प्रश्न प्रकट होता है कि व्यक्तित्व के कितने विभिन्न गुण होते हैं। इस प्रश्न का उत्तर देते हुए मन महोदय ने लिखा है कि ये पूछना इस पूछने के समान है कि व्यक्तित्व के कितने विभिन्न अंग होते हैं या फिर पक्ष, पहलू या स्वरूप होते हैं। वास्तव में ये बताना असंभव है कि इन गुणों की संख्या कितनी है। मतलब ये गुण जो होते हैं ये अनिश्चित होते हैं। फिर हम देखें गुणों के प्रकार। व्यक्तित्व के गुण जो होते हैं वो अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे कि नैतिक और अनैतिक गुण, वास्तविक और प्रत्यक्ष गुण, बाह्य और आंतरिक गुण। उदाहरण के रूप में हम देखें कि बाह्य गुण जो हैं वो मित्रता, शक्ति, शांति और सामाजिकता है। और आंतरिक गुणों की बात करें तो जो हमारे अंदर रहते हैं वो भय, चिंता, इच्छा और महत्वाकांक्षा। शारीरिक, मानसिक, धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक और व्यावसायिक, आर्थिक आदि जो गुण हैं ये भी गुणों के प्रकार में आते हैं। यथार्थ में इन गुणों की संख्या इतनी अधिक हो जाती है और ये एक दूसरे से इतने भिन्न होते हैं कि न तो इनका वर्गीकरण किया जा सकता है और न ही न संभवतः किया जा सकेगा। फिर हम देखें गुणों का महत्व क्या है। प्रत्येक व्यक्ति में व्यक्तित्व के थोड़े बहुत गुण अवश्य पाए जाते हैं। वे एक दूसरे से विशिष्ट प्रकार से संबंधित होकर व्यक्तित्व का निर्माण करते हैं और एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से वो भिन्नता प्रदान करते हैं। यह जरूरी नहीं कि जो गुण जिस मनुष्य के व्यक्तित्व में हो वो उसमें सदैव विद्यमान रहता है। उसमें कुछ अदृश्य हो जाते हैं और कुछ स्थायी रूप धारण कर लेते हैं। उदाहरण के रूप में भय और चिंता के गुणों का लोप हो सकता है और वे व्यक्तित्व में निरंतर उपस्थित भी रह सकते हैं।
इसी प्रकार एक गुण के अनेक अर्थ हो सकते हैं। किसी व्यक्ति का मुस्कान भरा चेहरा उसका स्वाभाविक गुण है, उसकी शिष्टता का प्रतीक है, उसके उत्तम स्वास्थ्य और आनंद प्रियता का द्योतक या फिर दूसरे लोगों को प्रसन्न और प्रभावित करने के लिए कृत्रिम विधि हो सकती है। सारांश के रूप में हम गार्डनर व मर्फी के शब्दों में कह सकते हैं कि व्यक्तित्व के गुण हमें दूसरों को और अपने को समझने के लिए एवं यह भविष्यवाणी करने की क्षमता प्रदान करते हैं कि हम में से प्रत्येक क्या-क्या कार्य करेगा। ये हम देखने वाले हैं गुणों का विवरण। हम ऊपर लिख चुके हैं कि व्यक्तित्व के जो गुण हैं वो मानव व्यवहार के विभिन्न स्वरूपों का वर्णन करते हैं। गेरेट महोदय के अनुसार व्यवहार के इन स्वरूपों का वर्णन करने के लिए अंग्रेजी भाषा में कम से कम अट्ठारह हजार विशेषणों का प्रयोग किया जा सकता है। मनोवैज्ञानिकों ने इन गुणों में से बारह जो गुण हैं उनको प्रधान गुणों की श्रेणी में रखा है, उनको प्रधान गुण की संज्ञा दी है। ये गुण एक दूसरे से स्वतंत्र हैं एवं दो निश्चित और विपरीत सीमाओं के अंतर्गत ये रहते हैं, जैसे कि बुद्धिमान, मूर्ख, दयालु, कठोर, ये सभी क्या है, अपोजिट रूप में विद्यमान हैं। हम वुडवर्थ महोदय के अनुसार प्रधान गुणों के समूह में से कुछ का उल्लेख यहाँ नीचे कर रहे हैं। <clears throat> यहाँ हम प्रधान गुण और उसका जो विपरीत गुण है वो देखने वाले हैं। प्रधान गुण है प्रसन्नचित्त मिलनसार और इसका विपरीत गुण है उदासीन झेंपू। बुद्धिमान विश्वसनीय प्रधान गुण, इसका विपरीत गुण हो जाएगा मूर्ख ओछा। संवेगात्मक स्थिरता यथार्थवादी का विपरीत गुण हो जाएगा संवेगात्मक अस्थिरता पलायनवादी। अधिकार प्रिय आत्मगौरवशील प्रधान गुण है तो इसका विपरीत गुण हो जाएगा आज्ञाकारी और आत्मगौरवहीन। शांत सामाजिक का प्रधान गुण है तो इसका विपरीत गुण हो जाएगा उद्विग्न एकांत प्रिय। भावुक कोमल हृदय प्रधान गुण है तो इसका विपरीत हो जाएगा भावना शून्य या फिर कठोर हृदय। शिष्ट सौंदर्य प्रेमी प्रधान गुण है तो इसका विपरीत गुण हो जाएगा अशिष्ट असत्य।
उत्तरदायी परिश्रमी प्रधान गुण है तो इसका विपरीत गुण हो जाएगा गैर जिम्मेदार पर निर्भर, मतलब दूसरे पर आश्रित। साहसी चिंता रहित ये प्रधान गुण है तो इसका विपरीत हो जाएगा उत्साहहीन सतर्क। तेज शीघ्रता से कार्य करने वाला प्रधान गुण है तो इसका विपरीत गुण हो जाएगा सुस्त और ढिलमिल। अत्यधिक उत्तेजित होने वाला या फिर चिड़चिड़ा ये प्रधान गुण है तो इसका विपरीत गुण हो जाएगा आलसी से उत्तेजित न होने वाला सहनशील। प्रधान गुण है मैत्रीपूर्ण विश्वास करने वाला और इसका विपरीत गुण है स्नेहशील शत्रुतापूर्ण। आगे हम देखेंगे व्यक्तित्व के प्रकार, कि व्यक्तित्व जो है वो कितने प्रकार का होता है। व्यक्तित्व का वर्गीकरण अनेक विद्वानों द्वारा अनेक प्रकार से किया गया है। इनमें से निम्नलिखित तीन वर्गीकरणों को साधारणतः स्वीकार किया जाता है, पर सबसे अधिक महत्वपूर्ण जो वर्गीकरण है वो अंतिम को माना गया है, अंतिम प्रकार को। पहला प्रकार है शरीर रचना का प्रकार, दूसरा है समाजशास्त्रीय प्रकार और तीसरा है मनोवैज्ञानिक प्रकार। तो तीसरा जो मनोवैज्ञानिक प्रकार है इसी को सबसे महत्वपूर्ण माना गया है। हम बारी बारी से तीनों प्रकारों का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले शरीर रचना प्रकार। जर्मन विद्वान क्रेस्मर ने अपनी पुस्तक साइक्यू एंड करेक्टर में शरीर रचना के आधार पर व्यक्तित्व के तीन प्रकार इन्होंने बताए हैं। तो क्रेचमर महोदय ने शरीर रचना के आधार पर व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए हैं। शक्तिहीन, इस प्रकार का व्यक्ति दुबला पतला और छोटे कंधों वाला होता है, मतलब शक्ति से हीन जो है वो दुबला पतला ही होगा, शक्तिशाली होगा वो तो मोटा तगड़ा हो जाएगा पहलवान। इसकी भुजाएँ पतली और सीना छोटा होता है। उसके मुंह की बनावट कोण किसी होती है, जिस प्रकार कोण होता है वह दूसरों की आलोचना करना अधिक पसंद करता है, पर दूसरों से अपनी आलोचना सुनना उसे अच्छा नहीं लगता है। ये होता है शक्तिहीन। दूसरा है एथलेटिक, मतलब खिलाड़ी। इस प्रकार के व्यक्ति का शरीर हष्ट-पुष्ट होता है और वो स्वस्थ होता है। उसका सीना चौड़ा और उभरा हुआ तथा कंधे चौड़े, भुजाएं मजबूत, मांसपेशियां पुष्ट और चेहरा देखने में अच्छा होता है। यह दूसरे व्यक्तियों से सामंजस्य करना पसंद करते हैं। तो ये दूसरा प्रकार हो गया। क्रेस्मर का तीसरा जो प्रकार है वो नाटा है।
पिकनिक। इस प्रकार के व्यक्ति का शरीर मोटा, छोटा, गोल और चर्बी वाला होता है। उसका सीना नीचा और चौड़ा पेट आगे की ओर निकला हुआ और चेहरा जो होता है वो गोल होता है। ये कैसे होते हैं? ये आराम मतलब और लोकप्रिय होते हैं। तो ये तीन प्रकार क्रेचमर ने बताए हैं। फिर समाजशास्त्रीय आधार पर व्यक्तित्व के प्रकार। स्प्रिंगर महोदय ने अपनी पुस्तक Types ऑफ मैन में व्यक्ति के सामाजिक कार्यों और स्थिति के आधार पर व्यक्तित्व के छह प्रकार बताए हैं। तो समाजशास्त्रीय आधार पर व्यक्तित्व के छह प्रकार स्प्रिंगर महोदय ने बताए हैं। पहला है सैद्धांतिकल। इस सैद्धांतिक मतलब इस प्रकार का व्यक्ति जो है वो व्यवहार की अपेक्षा अपने सिद्धांतों पर अधिक बल देता है। वह सत्य का पुजारी और आराधक माना जाता है। दार्शनिक जो होते हैं वो सैद्धांतिक विचार वाले व्यक्ति ही होते हैं। दूसरा प्रकार है आर्थिक, इकोनॉमिक। इस प्रकार का व्यक्ति जीवन की सब बातों का आर्थिक दृष्टि से मूल्यांकन करता है। वह हर काम को लाभ के लिए ही करना चाहता है। जिस काम में उसे लाभ नहीं होता वो उसे नहीं करता, वह उससे दूर रहता है। वह पूर्ण रूप से व्यवहारिक होता है और धन को सबसे ज़्यादा महत्व देता है। व्यापारी जो लोग हैं वो इसी श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। तीसरा है सामाजिक, सोशल। इस प्रकार का व्यक्ति प्रेम का पुजारी होता है। वह दया और सहानुभूति में विश्वास करता है। उसे सत्य और मानवता में अगाध श्रद्धा होती है और वह समाज के कल्याण के लिए सब कुछ करने को तैयार रहता है। अगला जो प्रकार है वो है राजनीतिक मतलब पॉलिटिकल। इस प्रकार का व्यक्ति सत्ता, प्रभुत्व और नियंत्रण में विश्वास रखने वाला होता है और उसका मुख्य लक्ष्य या ध्येय जो है वो है इन बातों को सदैव यथावत बनाए रखना। अगला है प्रकार धार्मिक, रिलीजियस। इस प्रकार का व्यक्ति ईश्वर से डरने वाला और आध्यात्मिकता में आस्था रखने वाला होता है। उसका जीवन सादा और सरल माना जाता है। किसका? जो धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं। अगला प्रकार है कलात्मक। इस प्रकार का व्यक्ति प्रत्येक वस्तु को कला की दृष्टि से ही देखता है। उसमें कला और सौंदर्य में संबंध स्थापित करने की प्रबल इच्छा होती है और वह विश्वसनीय तो बिल्कुल भी नहीं होता।
अगला जो प्रकार है वो मनोवैज्ञानिक प्रकार है। मनोवैज्ञानिकों ने मनोवैज्ञानिक लक्षणों के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया है। इसमें जुंग महोदय का वर्गीकरण सबसे अधिक सर्वमान्य सिद्ध हुआ है। उन्होंने अपनी पुस्तक साइकोलॉजिकल Types में व्यक्तित्व के दो प्रमुख प्रकार बताए हैं। एक तो अंतर्मुखी व्यक्तित्व है, दूसरा है बहिर्मुखी व्यक्तित्व है। अब देखते हैं अंतर्मुखी व्यक्तित्व क्या होता है। इस व्यक्तित्व के लक्षण जो हैं वो स्वभाव, आदतें, अभिवृत्तियां और अन्य चालक बाह्य रूप में प्रकट नहीं होते, क्योंकि नाम ही है अंतर्मुखी, मतलब आंतरिक रूप से, बाह्य रूप से नहीं प्रकट होते, इसलिए इनको अंतर्मुखी कहा जाता है। इसका विकास बाह्य रूप में न होकर आंतरिक रूप से होता है। अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले मनुष्य अपने आप में अधिक रुचि रखते हैं, बाहर का उसे उनको किसी प्रकार का लेना देना नहीं होता है। उनका झुकाव हमेशा अंतर की ओर ही होता है, मतलब भीतर की ओर ही रहता है। वे अपने को बाह्य रूप में प्रभावपूर्ण ढंग से व्यक्त करने में सफल नहीं होते हैं। उनका आंतरिक विश्लेषण की, उनमें जो आंतरिक विश्लेषण है उसकी मात्रा बहुत अधिक होती है। उनकी मानसिक शक्ति का विशेष रूप से विकास होता है और वे दूसरे लोगों में बाह्य वातावरण और एक विशेष प्रकार से ही अपना अनुकूलन कर पाते हैं। वे संकोची होने के कारण अपने विचारों को स्पष्ट रूप से व्यक्त करने में कठिनाई का अनुभव करते हैं। उनके और उनके साथियों के बीच में एक प्रकार की दीवार जो है वो एक तरह का पर्दा ही होता है और वे आवश्यकता से अधिक शर्मीले होते हैं और सपने वाले हो, झेपने वाले होते हैं, शर्मीले और झेपने वाले होते हैं। उनमें अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया सदैव गतिशील अवस्था में विद्यमान रहती है और वे कल्पना के संसार में उड़ान भरते हैं और कभी-कभी आदर्शवादी भी वो बन जाते हैं। इस व्यक्तित्व के मनुष्य दार्शनिक और विचारक भी होते हैं। मतलब जो अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले होते हैं वो दार्शनिक होते हैं और विचारक की श्रेणी में आते हैं। अब देखते हैं बहिर्मुखी व्यक्तित्व। ये अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले जो लोग होते हैं उनके विपरीत होते हैं। इस व्यक्तित्व के मनुष्य अंतर्मुखी व्यक्तित्व मनुष्य विपरीत होते हैं। बहिर्मुखी व्यक्तित्व वाले मनुष्यों का झुकाव बाह्य तत्वों की ओर होता है। ये अपने विचारों और भावनाओं को स्पष्ट रूप से व्यक्त कर सकते हैं और ये संसार के भौतिक और सामाजिक लक्ष्यों में विशेष रुचि रखते हैं। कौन? बहिर्मुखी व्यक्तित्व वाले। यद्यपि उनका अपना आंतरिक जीवन होता है पर वे बाह्य पक्ष की ओर अधिक आकर्षित रहते हैं।
वे बाह्य सामंजस्य के प्रति सदैव सचेत रहते हैं और कार्यों एवं कथनों में अधिक विश्वास रखते हैं। इस व्यक्तित्व के मनुष्य अधिकांश रूप में सामाजिक, राजनीतिक या फिर व्यापारिक नेता होते हैं। फिर आगे है व्यक्तित्व के प्रकारों की समीक्षा। व्यक्तित्व के वर्गीकरण के संबंध में उपयुक्त के अलावा और भी अनेक अन्य सिद्धांत हमें देखने को मिलते हैं। इन सभी प्रकार के वर्गीकरणों, वर्गी, वर्गीकरणों के विषय में अपना मत व्यक्त करते हुए क्रो एंड क्रो महोदय ने लिखा है कि इस प्रकार के वर्गीकरणों की एक सामान्य आलोचना ये है कि ये विकास के किसी न किसी पहलू पर बल अवश्य देते हैं और सामान्य मानव स्वभाव की अपेक्षा उसके उग्र रूपों की ये व्याख्या करना पसंद करते हैं। फिर है व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले फैक्टर, मतलब कारक कौन-कौन से होते हैं। रेक्स वन नाइट महोदय के शब्दों में मनोविज्ञान का जो संबंध है वो व्यक्तित्व के विकास को प्रभावित करने वाले कारकों से ही माना जाता है। इनमें से कुछ कारक शारीरिक रचना संबंधी और जन्मजात एवं दूसरे पर्यावरण संबंधी होते हैं। हम ऊपर अंकित कारकों के प्रभाव का क्रमबद्ध विवरण यहाँ नीचे प्रस्तुत करने जा रहे हैं। इसमें पहला है वंशानुक्रम का प्रभाव। अनेक मनोवैज्ञानिकों ने अपने अध्ययनों के आधार पर यह सिद्ध कर दिया है कि व्यक्तित्व के विकास पर वंशानुक्रम का जो प्रभाव है वो अनिवार्य रूप से हमें देखने को मिलता है। उदाहरण के रूप में हम देखें, फ्रांसिस गाल्टन महोदय ने ये सिद्ध किया है कि वंशानुक्रम के कारण ही व्यक्तियों के शारीरिक और मानसिक लक्षणों में भिन्नता दिखाई देती है। इसी प्रकार कोंडोल और कार्ल पर्सन ने सिद्ध किया है कि कुलीन एवं व्यावसायिक कुलों में उत्पन्न होने वाले व्यक्ति ही साहित्य, विज्ञान और राजनीति के क्षेत्रों में ख्याति प्राप्त करते हैं। अंत में सारांश रूप में हम यही कह सकते हैं कि स्किनर व हैरिमन महोदय ने, ने क्या कहा है कि मनुष्य का व्यक्तित्व जो है वो स्वाभाविक विकास का परिणाम नहीं है। उसे अपने माता-पिता से कुछ निश्चित शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक और व्यावसायिक शक्तियां प्राप्त होती हैं। दूसरा कारक है जैविक कारकों का प्रभाव। मुख्य जैविक कारक हैं नलिका विहीन ग्रंथियां या फिर और दूसरी है अंतःस्रावी ग्रंथियां और शारीरिक रसायन।
इन कारकों का व्यक्तित्व के विकास पर जो प्रभाव पड़ता है उसके विषय में गेरेट महोदय ने लिखा है कि जैविक कारकों का प्रभाव सामाजिक कारकों के प्रभाव से ज़्यादा सामान्य और कम विशिष्ट है, पर किसी प्रकार कम महत्वपूर्ण नहीं है। जैविक कारक ही व्यक्तित्व के विकास की सीमा को निर्धारित करते हैं। फिर अगला कारक है शारीरिक रचना का प्रभाव। शारीरिक रचना के अंतर्गत शरीर के अंगों का पारस्परिक अनुपात, शरीर की लंबाई और भार, नेत्रों और बालों का रंग, मुख की आकृति आदि इसके अंतर्गत आते हैं। ये सभी किसी न किसी रूप में व्यक्तित्व के विकास को प्रभावित अवश्य करते हैं। उदाहरण के रूप में हम देखें कि एक बहुत छोटे पैरों वाला मनुष्य अच्छे दौड़ने वाले के रूप में कभी भी यश की प्राप्ति नहीं कर सकता, क्योंकि वो छोटे पैरों वाला है तो वो दौड़ेगा तो उससे कम दूरी तय होगी और एक लंबा लंबा इंसान लंबे पैरों वाला उतनी ही दूरी कम समय में पूरी करता है। इसलिए मैकडूगल महोदय ने इस पर बल देते हुए कहा है कि हमें उन विशिष्टताओं के अप्रत्यक्ष प्रभावों को निश्चित रूप से स्वीकार करना पड़ेगा जो मुख्य रूप से शारीरिक होते हैं। अगला कारक है दैहिक प्रवृत्तियों का प्रभाव। जलोटा महोदय का इसके संबंध में मत है कि दैहिक प्रवृत्तियों के कारण शरीर के अंदर रासायनिक परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं, जिसके फलस्वरूप व्यक्ति महत्वाकांक्षी या फिर आकांक्षाहीन, सक्रिय या फिर निष्क्रिय बनता है। इन बातों का उसके व्यक्तित्व के विकास पर वांछनीय या फिर अवांछनीय प्रभाव पड़ना एक स्वाभाविक बात है। वुडवर्थ महोदय ने इसके संबंध में लिखा है कि शरीर की दैहिक दशा मस्तिष्क के कार्य पर प्रभाव डालने के कारण व्यक्ति के व्यवहार और व्यक्तित्व को प्रभावित करती है। फिर अगला जो कारक है वो है मानसिक योग्यता का प्रभाव। व्यक्ति में जितनी अधिक मानसिक योग्यता होगी उतना ही अधिक वो अपने व्यवहार को समाज के आदर्शों और प्रतिमानों के अनुकूल बनाने में सफलता प्राप्त करेगा। परिणामतः उसके व्यक्तित्व का उतना ही अधिक विकास होता है। उसकी तुलना में अल्प मानसिक योग्यता वाले व्यक्तित्व का विकास कहीं कम होता है। अगला कारक है विशिष्ट रुचि का प्रभाव। मनुष्य के व्यक्तित्व का विकास उस सफलता के अनुपात में होता है जो उसे किसी कार्य को करने से प्राप्त होती है। इस सफलता का जो मुख्य आधार माना जाता है वो है उस कार्य में उसकी विशिष्ट रुचि होना। कला या संगीत में विशिष्ट रुचि रखने वाला व्यक्ति ही कलाकार या फिर संगीतज्ञ के रूप में उच्चतम स्थान पर पहुँच सकता है। अतः स्किनर महोदय व हैरीमन महोदय ने इसके संबंध में अपना मत प्रकट करते हुए कहा है कि विशिष्ट रुचि की उपस्थिति को व्यक्तित्व के विकास के आधारभूत कारकों को किसी भी सूची में सम्मिलित किया जाना आवश्यक है। अगला कारक है भौतिक वातावरण का प्रभाव। भौतिक या फिर प्राकृतिक वातावरण अलग अलग देशों और प्रदेशों के निवासियों के व्यक्तित्व पर अलग अलग तरह की छाप लगाता है। ये कारण है कि मरुस्थल में निवास करने वाले अरब और हिमाच्छादित टुंड्रा प्रदेश में रहने वाले एस्किमो लोगों की आदतों, शारीरिक बनावटों, जीवन की विधियों, रंग और स्वास्थ्य आदि में स्पष्ट अंतर हमें देखने को मिलता है। थॉर्प महोदय एंड स्मेलर महोदय ने इसके संबंध में लिखा है कि यद्यपि भौतिक संसारों में अंतरों का व्यक्तित्व पर पड़ने वाले प्रभावों का अभी तक बहुत कम अध्ययन किया गया है, पर भावी अनुसंधान यह सिद्ध कर सकता है कि ये प्रभाव आधारहीन नहीं है। अगला जो कारक है वो है सामाजिक वातावरण का प्रभाव। बालक जन्म के समय एक मानव पशु होता है, उसे न तो बोलना आता है और न ही उसे कपड़े पहनना आता है। उसका न कोई आदर्श होता है और न किसी प्रकार का व्यवहार करना वो जानता है, पर सामाजिक वातावरण के संपर्क में रहकर उसमें धीरे धीरे परिवर्तन होने लगते हैं। उसे अपनी भाषा, रहन सहन के ढंग, खाने पीने की विधि, दूसरों के साथ व्यवहार करने के प्रतिमान, धार्मिक एवं नैतिक विचार आदि अनेक बातें जो हैं वो उसे समाज से प्राप्त होती हैं और वो ये सभी बातें समाज से ही सीखता है। इस प्रकार समाज उसके व्यक्तित्व का निर्माण करने में महत्वपूर्ण योगदान देता है। गैरेट महोदय ने इसके संबंध में लिखा है कि जन्म के समय से ही बालक का व्यक्तित्व उस समाज के द्वारा जिसमें वो रहता है निर्मित और परिवर्तित किया जाता है। अगला जो कारक है वो है सांस्कृतिक वातावरण का प्रभाव। समाज व्यक्तित्व का निर्माण करता है, संस्कृति उसके स्वरूप को निश्चित करती है। प्रत्येक संस्कृति की अपनी मान्यताएँ, रीति रिवाज और रहन सहन की विधियाँ, धर्म कर्म आदि होते हैं। मनुष्य जिस संस्कृति में जन्म लेता है, जिसमें उसका लालन पालन होता है, उसी के अनुरूप उसके व्यक्तित्व का स्वरूप निश्चितता प्रदान करता है। इस प्रकार उसके व्यक्तित्व पर उसकी संस्कृति की अमिट छाप जो है वो लग जाती है।
बोरिंग महोदय, लैंगफील्ड महोदय व वेल्ड महोदय ने इसके संबंध में अपने विचार प्रकट करते हुए कहा है कि जिस संस्कृति में व्यक्ति का लालन पालन होता है, उसका उसके व्यक्तित्व के लक्षणों पर सबसे ज़्यादा व्यापक प्रकार का प्रभाव पड़ता है। अगला कारक है परिवार का प्रभाव। व्यक्तित्व के निर्माण का कार्य परिवार से ही शुरू होता है। यदि बालक को परिवार में प्रेम, सुरक्षा और स्वतंत्रता का वातावरण प्राप्त होता है तो उसमें साहस, स्वतंत्रता और आत्मनिर्भर निर्भरता जैसे गुणों का विकास होना स्वाभाविक है। इसके विपरीत यदि उसके प्रति कठोरता का व्यवहार किया जाता है तो उसे छोटी छोटी बातों के लिए डांटा और फटकारा जाता है तो वो कायर और असत्यभाषी बन जाता है। परिवार की उत्तम या निम्न आर्थिक और सामाजिक स्थिति का भी उसके व्यक्तित्व पर स्पष्ट प्रभाव देखने को मिलता है। इस प्रकार जैसा कि थोर्प और स्मूलर महोदय ने इसके संबंध में लिखा है कि परिवार बालक को ऐसे अनुभव प्रदान करता है जो उसके व्यक्तित्व के विकास की दिशा को बहुत अधिक सीमा तक निश्चित करते हैं। अगला जो कारक है वो है विद्यालय का प्रभाव। व्यक्तित्व के विकास पर विद्यालय की सभी बातों का प्रत्यक्ष रूप से या फिर अप्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है, जैसे कि पाठ्यक्रम, अनुशासन, शिक्षक छात्र संबंध, छात्र छात्र संबंध, खेलकूद आदि सभी का प्रभाव बालक पर पड़ता है। अनेक मनोवैज्ञानिकों की ये अटल धारणा है कि औपचारिक पाठ्यक्रम, कठोर अनुशासन, प्रेम और सहानुभूति, शिक्षक एवं छात्रों के पारस्परिक वैमनस्यपूर्ण संबंध व्यक्तित्व को निश्चित रूप से कुंठित और विकृत बना देते हैं। इसके संबंध में क्रो एंड क्रो महोदय ने लिखा है कि बालक के विकसित होने वाले व्यक्तित्व पर विद्यालय के अनुभवों का प्रभाव उससे कहीं अधिक पड़ता है जितना कि कुछ शिक्षकों का विचार है। अगला जो कारक हमें देखने को मिलता है वो है प्रभावित करने वाले जो अन्य कारक हैं कि व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले अन्य कारक कौन कौन से हैं। तो इसमें हम देखें कि एक कारक तो है बालक का पड़ोस, समूह और परिवार की इकलौती संतान होना। अगला कारक है बालक के शारीरिक मानसिक दोष, संवेगात्मक असंतुलन असंतुलन और माता की मृत्यु के कारण प्रेम का अभाव। अगला कारक है मेला, सिनेमा, धार्मिक स्थान, आराधना स्थल, जीवन की विशिष्ट परिस्थितियाँ और सामाजिक स्थिति एवं कार्य। तो ये सभी कारक जो हैं ये व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं। अंत में निष्कर्ष के रूप में हम यही कह सकते हैं कि व्यक्तित्व के विकास पर अनेक कारकों का प्रभाव पड़ता है। इस प्रभाव के समग्र रूप का अध्ययन करके ही व्यक्तित्व के विकास की वास्तविक परिधियों का अनुमान लगाया जा सकता है। ऐसा करते समय इस तथ्य पर विशेष रूप से ध्यान रखना आवश्यक है कि व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले सबसे अधिक शक्तिशाली कारक पर्यावरण संबंधी हैं। इस संबंध में थोप व सेमलर महोदय के विचार हैं कि भौतिक, सांस्कृतिक और सामाजिक वातावरण ये सब व्यक्तित्व के निर्माण में इतना प्रभावशाली कार्य करते हैं कि व्यक्तित्व को उसे आवर्त करने वाली बातों से पृथक नहीं किया जा सकता। इसी के साथ ये चैप्टर यहीं समाप्त होता है।